Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपको पुरानी सलवार से बहुत ही यूज़फुल चीज़ बनाना सिखाऊँगी, जो आपके बहुत ही काम आएगी। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा और वीडियो अगर आपके थोड़ी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेरे पास ये देखिए सलवार है, तो इसे मैं खोल लूँगी। इसको हम पूरा खोल लेंगे, पहले सिलाइयाँ इसकी। देखिए इस तरीके से मैंने इसे पूरा खोल लिया है। अब आपको क्या करना है, देखिए इसे हम बिल्कुल अलग कर लेंगे। इसके बाद जो यहाँ पर प्लेटों के निशान हैं इसमें मैं प्रेस कर लूँगी। जो सलवटें हैं उसमें हम प्रेस कर लेंगे और ये नीचे पोचे का जो है इसे हम काट लेंगे। तो इसे आप काट के अलग कर लीजिए और इसमें प्रेस कर लीजिए ताकि ये कपड़ा प्लेन हो जाए। तो चलिए हम इसमें प्रेस कर लेते हैं। तो देखिए कपड़े में मैंने प्रेस कर लिए, इसकी सलवटें दूर हो जाएंगी। आप भी इसमें प्रेस कर लें, पहले मैं इसमें प्रेस कर लेती हूँ। इसके बाद हमें इसके लिए चाहिए एक मैंने आटा बैग लिया है। आप कोई भी प्लास्टिक फॉर्म कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, जो भी आपके पास हो आप उसका इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। और सबसे पहले मैंने एक प्लेट की सहायता से इसमें एक गोल सर्कल कर लिया है और इसकी कटिंग कर लेंगे। आपके पास जो भी थाली कोई भी चीज़ हो आप उससे गोल इसे कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसमें कटिंग कर ली है। अब आपको इसी के साइज़ का एक कपड़ा भी लेना है और उसे भी आप काट लीजिए गोलाई में। इसे इसके ऊपर रखिए, निशान लगाकर इसकी कटिंग कर लीजिए। इसके बाद हमें क्या करना है कि ये प्लास्टिक जो हमने आटा बैग लिया है और कपड़े को ज्वाइंट कर लेंगे और एक साइड से थोड़ा सा खुला छोड़ दें और इसे पलट लें। तो मैं इसमें सिलाई करके पलट के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने इसमें सिलाई कर ली है और इस तरीके से ये गोल हो चुका है। एक सिलाई आप इसके ऊपर भी लगा लें। इसके बाद इसको आप नाप लीजिए कि कितना गोलाई में कितना आ रहा है। तो ये हमारे पास थर्टी टू है इसका जो पूरा राउंड में। तो हमें क्या करना है, इतना ही बड़ा पीस लंबाई मैं इसकी पूरी रख लूँगी और थर्टी टू हमें इस तरीके से इसे थर्टी टू रखना है। ये थोड़ा सा कम हो रहा है तो इसमें मैं ज्वाइंट लगा लूँगी और थर्टी टू इसको रख लेंगे हम। लंबाई आप ऊंचाई इसकी कितनी भी रख सकते हैं। मैंने जितने मेरे पास बैग है मैंने उतना ही इसमें रखा है। और इसके बाद हमें क्या करना है, इसे इसमें ज्वाइंट कर लेना है। पूरे में इसे अच्छी तरीके से अटैच कर लें और उसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे आप काट लीजिए। इस तरीके से देखिए मैंने इसे पूरा काट लिया है।
दोनों साइड से इसे बराबर लगा लिया है और एक्स्ट्रा कपड़े को काट लें। काटने के बाद हमें साइड में इसमें सिलाई कर लेनी है और ऊपर भी मैंने मोड़ के इसमें सिलाई कर ली है और साइड में भी इसमें सिलाई कर लेनी है। इस तरीके से। अब आपको एक गोल वाला पीस लेना है। ये वाला जो आपने सर्कल काट के रखा था और इसको इसमें बीच में लगाना है और इसमें सिलाई करनी है। तो चलिए मैं आपको इसमें सिलाई करके दिखाती हूँ कि आपको किस तरीके से इसे जोड़ना है। अगर गोलाई में आपको सिलाई ठीक से नहीं हो पाती है तो आप इसमें पहले हाथ से कर लीजिए और उसके बाद आप सिलाई कर लीजिए। ये देखिए गोला इस तरीके से रखा, उल्टी साइड है ये हमारी और अंदर साइड हमारी सीधी साइड है और इस साइड पूरे में गोलाई में हम सिलाई कर लेंगे। तो ये मैंने बिल्कुल वेस्ट सामान से इसे बनाया है जो हमारे पास घर पर रहता है। ये जॉइंट है, जॉइंट में भी मैंने इसकी सिलाई कर ली है। अब मैं आपको इसे सीधा करके दिखाती हूँ। तो ये हमारा बहुत ही सुंदर जो है लॉन्ड्री बैग बन गया है। आप इसे किसी भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं, कोई भी सामान इसमें रख सकते हैं। मैंने कपड़े रखने के लिए बनाया है ताकि जो पुराने कपड़े हैं, धुलने वाले गंदे कपड़े हैं, मैं इसमें डाल सकूँ। तो आप इस तरीके से इसका यूज़ किसी भी तरीके से कर सकते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। मैंने बिल्कुल जो हमारे पास बेकार सामान रहता है उससे बनाया है। ये देखिए तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बताएँ और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।